हैं। अनुच्छेद 12 से 35 तक है मूल अधिकार, जिसमें से हमने अनुच्छेद 12, अनुच्छेद 13 कवर कर लिया है और ये अनुच्छेद 14 से 18 हम आज इस वीडियो में देखेंगे। ये हमारा चैनल है Civil Services with Alok। अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को अवश्य प्रेस कर दें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका मैसेज या नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए देखिए अनुच्छेद 14 में क्या है, Article 14, इसमें कहा गया है कि राज्य, भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। अब देखिए यहाँ दो तीन चीज़ें, एक है भारत के राज्य क्षेत्र की बात आई है, तो ये हम जब इसके पहले वाला वीडियो जो हमने कवर किया है पार्ट 8, उसमें हमने समझाया है कि भारत के राज्य क्षेत्र में क्या क्या है, क्या क्या आएगा। अब देखिए, और इसमें कहा गया है कि राज्य किसी भी व्यक्ति को, राज्य कहने का आशय यहाँ पे क्या है, तो इसकी परिभाषा भी हम देख चुके हैं कि राज्य के अंतर्गत क्या क्या आता है, ठीक है। तो राज्य, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। अब यहाँ पे विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण क्या है ये देखते हैं। दो टर्म आए थे, एक है विधि के समक्ष समता, एक है विधियों का समान संरक्षण। देखिए विधि के समक्ष समता का मतलब है कि संविधान विधि के शासन को मान्यता देता है, अर्थात कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है। विधि के समक्ष समता का आशय यह है कि कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है, कानून सबके लिए बराबर है, वो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे वो इस देश का आम नागरिक हो चाहे इस देश का प्रधानमंत्री हो, कानून सबके लिए बराबर है। जितना किसी अपराध के लिए जो सज़ा एक आम व्यक्ति को दी जाएगी वही सज़ा इस प्रधानमंत्री को भी दी जाएगी, तो कानून के ऊपर कोई नहीं है। दूसरा है विधियों का समान संरक्षण। इसका आशय यह है कि राज्य किसी भी व्यक्ति को कोई विशेषाधिकार नहीं देगा, कोई विशेष अधिकार राज्य किसी भी व्यक्ति को नहीं देगा। राज्य ऐसा नहीं करेगा कि हम किसी व्यक्ति को राज्य कह दे कि अच्छा ठीक है, आप जब भी कहीं जाएंगे आपको कोई कहीं कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा, आपको खाना पानी भोजन सब मुफ्त होगा, ठीक है। और दूसरे व्यक्ति को कहेगा आप जहाँ जाएंगे आपसे ज़्यादा पैसा लिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब कि समान राज्य किसी को कोई विशेषाधिकार नहीं देगा। अब ये जो समानता का अधिकार है, यहाँ पे समझिए ये है क्या, समानता का आशय यहाँ पर समानों में समानता से है। जैसे कि सेम योग्यता अगर है, एक ही योग्यता है, तब आपके साथ विभेद नहीं किया जाएगा किसी भी प्रकार का। जैसे मान लीजिए कि कोई बीमा कंपनी है, कोई वकील है और डॉक्टर है, तो क्या है कि इनकी योग्यता अलग-अलग है। डॉक्टर की योग्यता अलग होगी, वकील की अलग होगी, कोई बीमा कंपनी है उसकी योग्यता अलग होगी।
अब सरकार इन तीनों के में योग्यता के आधार पर कोई कानून नहीं बना सकती है, मतलब कोई विभेद करने वाला कानून। जैसे अब वकीलों के लिए तो अलग कानून होगा, बना सकती है सरकार, डॉक्टरों के लिए अलग कानून बना सकती है, लेकिन ये नहीं कह सकती कि एक ही कानून में कह दे कि जो सेम कानून वकीलों डॉक्टरों पर लागू होगा। मतलब कि समानों में समानता की बात हो रही है। जैसे कि आप अगर पीसीएस या यूपीएससी का पेपर देना चाहते हैं तो यहाँ पे कहा गया है कि आप ग्रेजुएट हो, कम से कम एलिजिबिलिटी क्या है, ग्रेजुएट होने चाहिए आप, ठीक है। अब आप कोई व्यक्ति उठा, इंटर पास किया हुआ लड़का, वो जाके सुप्रीम कोर्ट पहुंच जा, सीधे कह दे हमारा मूल अधिकार का उल्लंघन हो रहा है कि हम यूपीएससी वाले हमको फॉर्म नहीं भरने दे रहे, क्योंकि इसमें लिखा है कि विधि के समक्ष समानता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट दो थप्पड़ लगाएगा, कहेगा कि यहाँ पे समानों में समानता की बात हो रही है, क्या आप ग्रेजुएट हैं? अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आपके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, अगर आप ग्रेजुएट नहीं हैं तो आप समान नहीं हैं। तो यहाँ पे समानता की बात समानों में समानता से है, ये बात समझिएगा। ये नहीं है क्योंकि पूरा देश है, बहुत प्रकार की भिन्नता है, कोई व्यक्ति अमीर है, कोई व्यक्ति गरीब है, अब सबके लिए एक सा कानून नहीं हो सकता है। हाँ, लेकिन समानों में भिन्नता नहीं होगी। जैसे कोई व्यक्ति है तो ये नहीं है कि वो किसी विशेष जाति का है या किसी विशेष वर्ग का है या जाति के आधार पर, जन्म के आधार पर, लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा कि आपकी जाति फला है, आपका लिंग फला है या आप कहाँ रहते हैं, इस वजह से आपको इस कानून से मुक्ति मिलेगी, बिल्कुल नहीं। तो यह है विधियों के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण। इसके अपवाद क्या हैं? देखिए, इसका अपवाद है राष्ट्रपति और राज्यपाल को उनके कार्यकाल के दौरान जो भी वो कार्य करते हैं और जो भी वो निर्णय लेते हैं, इसके लिए किसी भी न्यायालय में वो जवाबदेह नहीं होंगे। ये अपवाद है इस कानून का। अब, अब यहाँ पे क्या है, आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ये इस आधार पे नहीं जा सकते हैं कि भाई राष्ट्रपति को तो उनके कार्यकाल के दौरान न्यायालय में नहीं जा, ले जाया जा रहा है किसी भी कारण से, लेकिन हमको क्यों ले जाया जा रहा है, या उनके द्वारा किए गए किसी कार्य के लिए किसी न्यायालय में वो जवाबदेह नहीं है और हम एक एक किसी नौकरी में, आप छोटी नौकरी में आप किसी आ, कोई अधिकारी हैं किसी विभाग में, और आप कह दें कि भाई हमने ये कार्य किया, हमारे उसके लिए मुझे जवाबदेह ठहराया जा रहा है, जबकि राष्ट्रपति राज्यपाल को नहीं जवाबदेह ठहराया जा रहा है, तो ये अपवाद है। अब कारण क्या है, देखिए, क्योंकि राष्ट्रपति जब हम पढ़ाएंगे आपको तो राष्ट्रपति के बारे में भी पता चलेगा आपको, राज्यपाल इसकी शक्तियाँ क्या होती। राष्ट्रपति को कहा गया है कि वो कोई भी कार्य करेगा मंत्रिपरिषद की सलाह पर ही करेगा। जैसे कि मंत्रिपरिषद का प्रमुख कौन है इस समय, तो मोदी जी हैं केंद्र में, राज्य में यूपी की बात करेंगे योगी जी हैं, तो मुख्यमंत्री जो होता है राज्य में और केंद्र में जो प्रधानमंत्री, वो मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष होता है, कहने का मतलब मंत्रिपरिषद। अब जो राष्ट्रपति या राज्यपाल जो भी कार्य करेंगे वो बाध्यता है इनकी कि वो मंत्रिपरिषद की सलाह से ही करेंगे। तो जब इनको इस बात की स्वतंत्रता ही नहीं है दोनों को कि हम अपने मन से कोई कार्य कर सकें, तो जब अपने मन से ये कार्य ही नहीं कर रहे हैं तो उसके लिए इनको जवाबदेह क्यों ठहराया जाएगा? यही कारण है। क्योंकि अगर जवाबदेह ठहराया जाएगा तो वो मंत्रिपरिषद को, क्योंकि उसके अनुसार कार्य कर रहे हैं। और ये क्यों अनुसार कार्य कर रहे हैं? क्योंकि संविधान में ये बाध्यता है, संविधान ने ये बाध्यता निश्चित की है कि राष्ट्रपति और राज्यपाल को मंत्रिपरिषद की सलाह से ही काम करना है, बिना उसकी सलाह के काम नहीं करना है। अब देखिए, राष्ट्रपति और राज्यपाल को पदाव राष्ट्रपति और राज्यपाल को पदावधि के दौरान उनके विरुद्ध किसी भी न्यायालय में कोई दांडिक कार्यवाही ना तो प्रारंभ की जाएगी ना तो चालू रखी जाएगी। राष्ट्रपति या राज्यपाल को उनकी पदावधि के दौरान ना तो गिरफ्तार किया जाएगा, ना तो उनको कारावास की सजा होगी और ना ही किसी न्यायालय में कोई ऐसी प्रक्रिया चालू की जाएगी। और राष्ट्रपति या राज्यपाल को उनके कार्यकाल के दौरान व्यक्तिगत सामर्थ्य से किए गए किसी कार्य के लिए अगर उन पर मुकदमा चलाना है, कोई केस चलाना है, तो पहली बात तो दीवानी मामले में नहीं चलाया जा सकता, और अगर चलाना है तो दो माह पहले राष्ट्रपति या राज्यपाल को आप सूचना देंगे कि महोदय महामहिम, हम आपके खिलाफ आपने ये व्यक्तिगत रूप से कृत्य किया है, मतलब ये राष्ट्रपति या राज्यपाल के पद के नाते नहीं, व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से आपने ये काम किया है, इस वजह से हम ये नोटिस दे रहे हैं, दो माह बाद आप न्यायालय में हमसे मुलाकात करिएगा। अब देखिए, ये भी है अपवाद कि संसद और विधानसभा, ये है विधानसभा, ठीक है, तो संसद और विधानसभा में जो सत्र चल रहा होता है तो उसकी सत्य कार्यवाही का प्रकाशन, क्योंकि वहाँ पे हम लोग देखते हैं ना कि संसद का सत्र चल रहा है, हंगामा हो रहा है, या विधानसभा का सत्र चल रहा है, मारपीट चल रही है, या कोई डिबेट चल रहा है, तो संसद या विधानसभा की जो सत्य कार्यवाही का प्रकाशन होगा, अगर कोई व्यक्ति ऐसी सत्य कार्यवाही जो वहाँ पे चल रही है उसका प्रकाशन करता है किसी न्यूज़पेपर में कहीं पर भी, तो उसके खिलाफ किसी भी न्यायालय में, देश के किसी भी न्यायालय में कोई भी दीवानी या फौजदारी मुकदमा नहीं चलाया जाएगा, बशर्ते उसने उस न्यूज़ को, उस चीज़ को, उस कार्यवाही को मॉडिफाई ना किया हो, गलत तरीके से प्रकाशित ना किया हो। ये है आर्टिकल 361 में प्रावधान किया गया है। और दूसरी बात, संसद या विधानमंडल में, मतलब सत्र के दौरान या उसकी किसी समिति में अगर कोई सांसद या कोई विधायक कोई बात कहता है या कोई मत देता है तो उसके विरुद्ध किसी भी न्यायालय में कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी, क्योंकि संसद के अंदर जो लोकसभा है तो लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो पूरा समझ लीजिए न्यायाधीश होता है, वही सर्वोच्च होता है वहाँ के लिए, उसके निर्णय ही मान्य होते हैं। तो संसद के अंदर या उसकी किसी समिति के अंदर, विधानमंडल के अंदर या उसकी किसी समिति के अंदर कोई भी मंत्री हो या कोई सांसद या कोई विधायक हो, वो अगर कोई बात कहता है या कोई मत देता है तो उसके विरुद्ध किसी न्यायालय में कोई नहीं जा सकता। अनुच्छेद 105 में ये बताया गया है। अब यहाँ पे कहा गया कि अनुच्छेद 31 के गा, जब ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जब अनुच्छेद 31 का गा आएगा तो अनुच्छेद 14 चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ डीपीएसपी से संबंधित प्रावधान है तो उनके लिए कहा गया है।
अनुच्छेद चौदह हो चुका। आप देखिए अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद पंद्रह में क्या कहा गया है कि राज्य किसी नागरिक के प्रति केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान इन आधार पर विभेद नहीं करेगा। पहले में क्या था, चौदह में तो समानता की बात की गई थी, ठीक है। पंद्रह में क्या कहा गया है कि राज्य विभेद नहीं करेगा, विभेद नहीं करेगा। अब यहाँ पे पंद्रह के एक में क्या कहा गया है कि दुकान, सार्वजनिक भोजनालय, होटल, सार्वजनिक मनोरंजन के साधन, इन मनोरंजन के स्थान, इन स्थानों पर प्रवेश के लिए किसी को इस आधार पर वंचित नहीं किया जाएगा कि वो फलाने धर्म का है या मूल वंश उसका सही नहीं है या उसकी जाति ये है, उसका लिंग ये है या उसका जन्म स्थान दूसरा है। तो किसी भी आधार पर दुकान, सार्वजनिक भोजनालय, होटल, रेस्टोरेंट, सार्वजनिक मनोरंजन के स्थल, कोई मेला वगैरह लगा है कहीं पर भी, इस आधार पर विभेद नहीं करेगा। ये राज्य और व्यक्ति दोनों के खिलाफ है, कोई व्यक्ति भी इस प्रकार से विभेद नहीं करेगा। राज्य निधि से पोषित कोई राज्य निधि से पोषित मतलब जिसको राज्य पैसा दे रहा हो, और साधारण जनता के प्रयोग के लिए जो भी कुएँ हैं, कुआँ है, तालाब है, स्नान घाट है, अगर राज्य पैसा लगा रहा है इनमें, कुआँ में, तालाबों में, स्नान घाट में, तब भी आपको इस आधार पे कि आप धर्म, मूलवंश, जात, लिंग या जन्मस्थान के किसी भी हैं तो आपसे विभेद नहीं किया जाएगा। अब आप पर्सनल कोई तालाब खुदवा लें या अपने घर के अंदर या कहीं कोई कुआँ खुदवा लें, आप रोक सकते हैं, लेकिन अगर राज्य का पैसा उसमें लगा है तो किसी भी व्यक्ति के साथ विभेद नहीं किया जा सकता। अपवाद इसके भी हैं। देखिए अनुच्छेद पंद्रह का ये है तीन और ये है पंद्रह का चार, ठीक है। पंद्रह के तीन में क्या प्रावधान किया गया है कि राज्य चाहे तो बच्चों और महिलाओं के पक्ष में विभेद कर सकती है। मतलब अनुच्छेद पंद्रह, अगर राज्य कोई ऐसा कानून बना दे कि फलानी जगह है, ये मनो जैसे है ना कि होटल है या दुकान है या भोजनालय है, तो राज्य कानून बना दे कि फलानी दुकान है, इस दुकान पे महिलाएँ ही जा सकती हैं, तो आप अब सब सर्वोच्च न्यायालय हाईकोर्ट नहीं जा सकते कि अरे देखिए अनुच्छेद पंद्रह के तहत हमें कहा गया था कि आपको किसी दुकान पे जाने से नहीं रोका जाएगा, लिंग के आधार पर भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, लेकिन हम पुरुष हैं इस वजह से हमको उस दुकान पे नहीं जाने दे रहा है, तो वो एक थप्पड़ मारेगा, भगा देगा कि आपने पंद्रह का तीन नहीं पढ़ा है क्या। उसमें कहा गया है कि राज्य चाहे तो बच्चों और महिलाओं के पक्ष में विभेद कर सकता है, ठीक है। जैसे स्थानीय निकायों में महिला आरक्षण, पंचायतों में, नगर पालिकाओं में क्या है, प्रधान के लिए महिला आरक्षण की व्यवस्था की गई है, तो ये क्या किया गया है, अनुच्छेद पंद्रह का अपवाद है, आप इसको लेकर कोर्ट नहीं जा सकते, न्यायालय नहीं जा सकते। बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का, निःशुल्क शिक्षा का अधिकार, अब आप इसको लिए भी न्यायालय नहीं जा सकते कि भाई बच्चों को दी जा रही, हमको क्यों नहीं दी जा रही, अनुच्छेद पंद्रह का उल्लंघन है, बिल्कुल नहीं, अपवाद है ये।
इसी तरह से क्या हुआ था कि एक मामला हुआ था सुप्रीम कोर्ट में जिसमें तमिलनाडु सरकार ने शायद शायद वही है, तो उसने क्या किया था कि वो पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण दे दिया था शैक्षणिक संस्थानों में। तो ये मैटर हुआ था, तो उसमें चूँकि पहले ये अपवाद जो ये पंद्रह का जो चार प्रावधान है ये पहले संविधान में नहीं था, तो सर्वोच्च न्यायालय ने उसको पंद्रह अनुच्छेद पंद्रह के तहत देखा और कहा कि नहीं भाई ये मूल अधिकार का उल्लंघन है, उसको रिजेक्ट कर दिया। तब अब असंवैधानिक करार दिया था, तब जाके न्याय संसद ने क्या किया कि एक ये जोड़ दिया एक प्रावधान अनुच्छेद पंद्रह में चार, ठीक है, चौथा इसका उप, उप पंद्रह का उपबंध है ये चार। इसमें कहा गया है कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों और एससी और एसटी के लिए विशेष उपबंध कर सकती है सरकार अगर चाहे तो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े वर्ग हैं, इसमें दो प्रकार से लिखा है, आर्थिक रूप से कहीं नहीं लिखा गया है, सामाजिक रूप से जो पिछड़े हैं और शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े हैं और एस सी एस टी, इनके लिए सरकार विशेष उपबंध कर सकती है। अब इन्हीं यही प्रावधान का उपयोग करके सरकार ने क्या किया कि विधानमंडल में सीटों का आरक्षण कर दिया है और सार्वजनिक शैक्षणिक संस्थाओं में शुल्क से छूट दे दी है, ठीक है। तो अब इसके लिए भी आप कोर्ट जाएंगे तो वो आपको भगा देगा, कहेगा कि ये सरकार के पास जाइए, पहले संसद इसको हटवाइए, जब संसद ये पंद्रह का चार हटा देगी तब हमारे पास आइएगा। इसी का अनुच्छेद पंद्रह के चार के तहत ही सरकार ने क्या किया है तो शैक्षणिक संस्था में प्रवेश के लिए छूट बनाए, छूट संबंधी नियम बना दिए हैं। 93 अमेंडमेंट 2005 में शामिल किया गया था। अब पिछड़े वर्गों के छात्रों के लिए उच्च उच्च शैक्षणिक संस्थानों में 27 सीटें, 27 परसेंट सीटें आरक्षित कर दी, जैसे आईआईटी हो गया, आईआईएम हो गया, तो इसमें जो मतलब कि ओबीसी वर्गों या, या अन्य वर्गों के लिए जो आरक्षण का प्रावधान किया गया है एडमिशन में, वो इसी अनुच्छेद पंद्रह के चार के तहत किया गया है। अनुच्छेद सोलह क्या कहता है? अनुच्छेद सोलह कह रहा है कि राज्य के अधीन किसी भी पद पर, चौदह में क्या था तो समानता का अधिकार है, विधि के समक्ष समता, विधियों का समान संरक्षण। पंद्रह में क्या है तो विभेद नहीं करेगा, राज्य किसी भी आधार पर विभेद नहीं करेगा। अब सोलह में क्या है कि नौकरी की बात आ गई। सोलह में क्या कि राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति के लिए, राज्य के अधीन किसी पद पर नियुक्ति के लिए सभी नागरिकों के लिए समान अवसर। यहाँ पे क्या बात कही गई, अवसर की समानता की बात कही गई है कि राज्य अवसर की समानता देगा। अब देखो इसमें कहा गया कि केवल धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या निवास स्थान के आधार पर राज्य किसी भी रोजगार या कार्यालय के अयोग्य नहीं ठहरेंगे। राज्य का राज्य ये नहीं कह सकती है कि फला नौकरी के लिए आप इस धर्म के हैं या इस वंश के हैं या इस जाति के हैं, इस लिंग के हैं या जन्म स्थान आपका यहाँ पे है या निवास स्थान यहाँ पे है तो आप अयोग्य हैं, ऐसा राज्य नहीं कह सकती, आप सीधे न्यायालय जा सकते हैं। अब इसका भी अपवाद है। अपवाद क्या है तो संसद किसी विशेष रोजगार के लिए निवास की शर्त आरोपित कर सकती है, जैसे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में इस प्रकार के कुछ नियम लागू किए गए हैं। दूसरा, दूसरा ये अपवाद किया गया है कि सरकार ने कहा कि देखिए अगर कहीं पर समान प्रतिनिधित्व तो नहीं है तो वहाँ पे राज्य आरक्षण की व्यवस्था कर सकती है, यहीं से आरक्षण का लोचा शुरू होता है।
सरकार ये कहती है कि भाई ठीक है, टीचर की वैकेंसी निकली, इसमें सरकार ने कहा कि इसमें ओबीसी या एससी या एसटी का प्रतिनिधित्व तो नहीं है। सरकार ने कहा कि इसमें आप स्कूल जाइए, फलाने, मान लीजिए कोई एक एरिया है, ये यहाँ पर कोई एक स्कूल है, सरकार ने कहा कि इस स्कूल में इन समुदाय का कोई भी व्यक्ति नहीं है, जबकि इस स्कूल में इस समुदाय का कोई व्यक्ति होना चाहिए, इस समुदाय का प्रतिनिधित्व कोई भी टीचर नहीं कर रहा। तो सरकार तुरंत कह देगी कि भाई अनुच्छेद 16 के जो भी 16 का उपबंध हो, ये अनुच्छेद 16 के तहत सरकार तुरंत आरक्षण की व्यवस्था कर देगी कि हाँ इस स्कूल के लिए या इस वैकेंसी में इतने परसेंट सीटें इन वर्गों के लिए आरक्षित होंगी। तो यहीं से इसका लफड़ा शुरू होता है। अब देखिए मंडल आयोग क्या था, ठीक है, उसके परिणाम। मोरारजी देसाई की सरकार थी, 1979 की बात है ये। एक अनुच्छेद 340 में, संविधान के अनुच्छेद 340 में संवैधानिक प्रावधान है, ये संविधान में लिखा गया है कि संविधान चाहे तो जो भी सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े लोग हैं उनकी स्थिति की जांच करने के लिए और उससे संबंधित सुझाव देने के लिए एक आयोग का गठन करने की शक्ति है। किसको? संसद को या सरकार को। तो संविधान में अनुच्छेद 340 के तहत क्या प्रावधान किया गया था कि जो भी, देखिए दो आधार है इसमें, आर्थिक कहीं नहीं लिखा, चूंकि संविधान में ही नहीं लिखा है इसीलिए सरकारें ये काम करती हैं। इसमें लिखा गया है कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए, जो सामाजिक रूप से पिछड़े हैं और शिक्षा के रूप से पिछड़े हैं, उनके लिए सरकार उनकी स्थिति की जांच करे और उससे संबंधित सुझाव के लिए एक आयोग का गठन कर सकती है, और ये प्रावधान 340 में है। तो इसी प्रावधान का उपयोग करते हुए मोरारजी देसाई की सरकार के समय मोरारजी देसाई ने एक पिछड़ा वर्ग आयोग बना दिया कि आप जाइए भैया और इन वर्गों के लिए जांच करिए कि इनकी स्थिति कैसी है, उस संबंध में आप रिपोर्ट दीजिए। इसके अध्यक्ष कौन थे? वीपी मंडल। आग लगाने वाला काम था। इसके अध्यक्ष थे बीपी मंडल। अब बीपी मंडल चले गए। बीपी मंडल ने क्या किया कि उन्नीस सौ उन्यासी में गठित किया गया था और इसीलिए इसको मंडल आयोग करते, और 1980 में इसने अपनी रिपोर्ट दे दी। इसने कहा कि भाई ओबीसी के लिए 27% आरक्षण होना चाहिए। नौकरियों की बात करी, इसने कहा कि नौकरियों में इनका प्रतिनिधित्व कम है, सामाजिक शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े ओबीसी हैं तो इनको 27% आरक्षण दे दीजिए, लेकिन कुल आरक्षण एससी एसटी ओबीसी मिला के 50% से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय है। तो ये 27% आरक्षण दे दिया गया, टोटल आरक्षण मिला के 50% हो गया। जब ये 27% आरक्षण दे दिया गया तो आरक्षण कुल मिला के हो गया 50%। अब इससे ज़्यादा होगा तो सुप्रीम कोर्ट तुरंत इसको असंवैधानिक कर देगी, वापस लेना पड़ेगा। फिर 1990 में कौन आया? तो वीपी सिंह सरकार आ गए। इन्होंने कहा कि इन्होंने मतलब कि ये जो मंडल आयोग था उसने ये 27% आरक्षण के लिए मतलब सुझाव दिया था, और जो वीपी सिंह सरकार थे इन्होंने 27% आरक्षण की घोषणा कर दी थी। 1991 में आगे नरसिंह राव सरकार, 27% आरक्षण वीपी सिंह की सरकार में लग गया। अब नरसिंह राव की सरकार आ गई 1990, इन्होंने कहा कि भाई अब जो आर्थिक रूप से पिछड़े लोग हैं हम उनको 10% और आरक्षण दे देते हैं।
अब ये बात चला गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि टोटल आरक्षण मैंने कहा था 50 परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, आपने 10 और दे दिया, अब 60 परसेंट हो गया, अब ये असंवैधानिक हो गया। तो 1992 में सुप्रीम कोर्ट ने विचार किया इस पर और इसे असंवैधानिक कर दिया, ठीक है, अस्वीकार कर दिया, 10 परसेंट वाले आरक्षण को अस्वीकार कर दिया, 27 परसेंट वाले आरक्षण को उसने स्वीकार कर लिया, पर इसमें उसने शर्त लगा दी। सर्वोच्च न्यायालय ने शर्त क्या लगाई कि देखिए, पहले तो क्रीमी लेयर को आरक्षण नहीं मिलेगा, जो अच्छे लोग हैं, मतलब जो संपन्न लोग हैं, जो जो इस वर्ग के हैं, पिछड़े वर्ग के और सामाजिक और शैक्षणिक रूप से संपन्न है वो, उनको क्रीमी लेयर का आरक्षण नहीं मिलेगा। दूसरा, प्रमोशन में आरक्षण नहीं दिया जाएगा। तीसरा, 50 परसेंट से अगर अधिक आरक्षण होगा तो वो मान्य नहीं होगा। तब इस संबंध में सरकार ने कुछ कदम उठाए और सरकार ने क्या किया कि क्रीमी लेयर की पहचान के लिए एक रामनंदन समिति की गठन कर दी कि आप पहचान करिए कि क्रीमी लेयर कौन है, उसको आरक्षण नहीं दिया जाएगा। 1993 में एक पिछड़े वर्गों के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन कर दिया गया, ठीक है। ये अनुच्छेद 16 है। अनुच्छेद 17 में क्या कहा गया है? 17 में कहा गया है कि अस्पृश्यता का अंत, छुआछूत नहीं होना चाहिए। इसके लिए अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 पारित किया गया था। इसका नया नाम हो गया है नागरिक अधिकारों की रक्षा अधिनियम 1955। इसमें कहा गया है कि आप किसी भी आधार पर अगर किसी व्यक्ति से छुआछूत करेंगे, ठीक है, उसके साथ विभेद करेंगे तो आपको उसके लिए सजा मिलेगी। अस्पृश्यता को संविधान में कहीं भी परिभाषित नहीं किया गया है। बहुत से शब्द हैं जिनको संविधान में परिभाषित नहीं किया गया है, इसमें से अस्पृश्यता है। इसमें कहा गया है कि सार्वजनिक पूजा स्थल में प्रवेश से अगर आप रोकेंगे तो ये माना जाएगा कि आप छुआछूत कर रहे हैं और आपको इस और तो आप संविधान के अनुच्छेद सत्रह का उल्लंघन कर रहे हैं, आपको सजा मिल सकती है। यही है अभी सबरीमाला मंदिर जो है के, केरल में सबरीमाला मंदिर, इसमें क्या हुआ था कि महिलाओं को प्रवेश नहीं दिया जा रहा था। जो 15 से 50 वर्ष की महिलाएं थीं उनको इस मंदिर में प्रवेश से मतलब वंचित रखा गया था। बहुत दिन ये लड़ाई चलती रही। अंत में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया अनुच्छेद 17 का ये उल्लंघन है, अनुच्छेद 21 का भी। तो अभी वर्तमान में स्थिति यह है कि इस मंदिर में महिलाओं के प्रवेश पर रोक नहीं है, रोक सर्वोच्च न्यायालय ने हटा दी है। दूसरा है परंपरागत या धार्मिक या दार्शनिक या अन्य आधारों पर अस्पृश्यता को आप न्यायोचित नहीं ठहरा सकते। आप ये नहीं कह सकते कि ये परंपरा थी या ये धर्म के आधार पर है या दार्शनिक, किसी भी आधार पर आप इसको ये नहीं कह सकते कि भाई ये उचित है। दुकान, होटल या सार्वजनिक मनोरंजन के स्थान कहीं पर भी आप किसी के साथ भेदभाव छुआछूत नहीं कर सकते। ये है अनुच्छेद सत्रह। अनुच्छेद अट्ठारह में क्या प्रावधान है? अट्ठारह में कहा गया उपाधियों का अंत। इसमें चार प्रावधान किए गए। एक है कि राज्य क्या करेगा, सेना और विद्या के अलावा कोई उपाधि नहीं देगा, आपको सिर्फ सेना की उपाधि मिलेगी और विद्या संबंधित, बाकी कोई उपाधि नहीं मिलेगी। दूसरा, भारतीय नागरिक विदेशी विदेशी राज्य से कोई उपाधि नहीं लेगा। तीसरा, अगर विदेशी राज्य कोई भेंट या उपलब्धि स्वीकार करता है, विदेशी राज्य से कोई भी भारतीय नागरिक लेता है तो बिना राष्ट्रपति की सहमति के नहीं लेगा।
और मान लीजिए कोई विदेशी राज्य के किसी, कोई विदेशी नागरिक है जो राज्य के किसी पद पर है, तो वो विदेशी राज्य से राष्ट्रपति की सहमति के बाद ही उपाधि लेगा, ठीक है। 1996 में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि जो पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री ये जो सम्मान है ये मतलब कि उपाधि नहीं है, ये अलंकार हैं, ठीक है। तो इनको अनुच्छेद 18 का उल्लंघन नहीं माना था कि ये अलंकार हैं, मतलब ये आपकी उपाधियों उपाधियां नहीं है, इसलिए इनको उल्लंघन नहीं माना, कहा था कि ये दी जा सकती हैं किसी भी व्यक्ति को। तो इन तीन पुरस्कारों की घोषणा मतलब स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री। और नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी सेवन, उन्नीस सौ सतहत्तर में जब जनता पार्टी की सरकार थी तब इनका क्रम टूटा था, इनको बंद कर दिया गया था और 1980 में इन तीनों को फिर से शुरू कर दिया गया। तो ये याद रखिएगा कि अनुच्छेद 18 के अनुसार पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री ये कोई उपाधि नहीं है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का समता का अधिकार और अनुच्छेद 14 से 18 हमने डिटेल में कवर कर लिया है। ये हमारा चैनल है Civil Services with Alok। अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल अवश्य प्रेस कर दें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक मिल, आपको मिल जाए। हाँ, और इसको शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए, शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। चलिए आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।